दोस्तों, एक बार फिर आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel RN institute Allahabad में। दोस्तों, आप सभी जो यूनिवर्सिटी के एग्ज़ाम्स देने वाले हैं, उन बच्चों के लिए बहुत ही बड़ी खबर निकल के आ जा रही है कि बगैर परीक्षा के अगली कक्षा में प्रमोट करने की फिर उम्मीद जगी है, ठीक ना। जैसे कोरोना का संक्रमण अगर इसी तरह से तीव्र गति से बढ़ता रहा तो आपको बगैर परीक्षा के अगली कक्षा में प्रमोट किया जाएगा, जैसे पिछली तरह किया गया था, ठीक ना। तो दोस्तों, पूरी खबर जानने के लिए आप हमारे साथ बने रहिए, हम आपको पल पल की अपडेट देते रहेंगे। तो पूरी खबर क्या है, चलिए हम आपको बताते हैं। कोरोना महामारी के चलते पठन पाठन का भी प्रभावित हुआ है। स्नातक व स्नातकोत्तर की अब तक परीक्षाएँ नहीं हो सकी हैं, ठीक। ऐसे में नया सत्र विलंब होने की आशंका है। इसे देखते हुए सूबे में यूजी और पीजी के छात्रों को बगैर परीक्षा के अगली कक्षा में प्रमोट करने का विचार किया जा रहा है। इसकी रूपरेखा तय करने के लिए शासन ने तीन सदस्यीय समिति भी गठन कर दी है। लखनऊ विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर आलोक कुमार राय, छत्रपति शाहू जी महाराज विश्वविद्यालय कानपुर के कुलपति प्रोफेसर विनय कुमार पाठक, महात्मा ज्योतिबा फुले रुहेलखंड विश्वविद्यालय बरेली के कुलपति प्रोफेसर कृष्णपाल सिंह समिति के सदस्य बनाए गए हैं। शासन के विशेष सचिव अब्दुल समद ने समिति की एक सप्ताह के भीतर रिपोर्ट संस्तुति देने का निर्देश दिया है। समिति गठित होते ही छात्रों में बगैर परीक्षा के अगली कक्षा में प्रमोट होने की आस जगी हुई है। समझा जा रहा है कि इस वर्ष भी स्नातक व स्नातकोत्तर अंतिम खंड के छात्रों को छोड़कर अन्य सभी छात्रों को बगैर परीक्षा के अगली कक्षा में प्रोन्नत किया जा सकता है। दोस्तों, ये जो अंतिम वर्ष के छात्र हैं उनके लिए नाइंसाफ़ी है। क्या अंतिम वर्ष के छात्रों को कोरोना का संक्रमण नहीं है? क्या उन्हें कोरोना नहीं हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। तो दोस्तों, ये जाति भेदभाव क्यों किया जा रहा है? हालाँकि अंतिम वर्ष के छात्रों को भी प्रमोट करना चाहिए, क्योंकि उनके पिछली कक्षा मतलब प्रीवियस के आधार पर उन्हें नंबर देना चाहिए। तो और पूरी खबर क्या है? कारण सितंबर अक्टूबर में कोरोना महामारी की तीसरी लहर आस, आने की आशंका जताई जा रही है। ऐसे में संक्रमण कम होते ही अंतिम खंड की परीक्षाएँ करा ली जाएँगी। हालाँकि दोस्तों, ये अंतिम वर्ष के छात्रों के लिए अन्याय है। और वहीं उदय प्रताप स्वायत्त शासी कॉलेज के छात्र अभय अभय सिंह ने प्राचार्य को पत्र लिखकर बगैर परीक्षा के अगली कक्षा में प्रमोट करने का अनुरोध किया है। कहा कि कोरोना का संक्रमण की स्थिति अब तक सामान्य नहीं हुई है, तब तक सितंबर अक्टूबर तक तीसरी लहर की आशंका जताई जा रही है। ऐसे में परीक्षा कराना जानलेवा हो सकता है। दूसरी ओर महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ के छात्र संघ अध्यक्ष विमलेश सिंह व संपूर्णानंद संस्कृति विश्वविद्यालय के महामंत्री शिवम चौबे भी कुलाधिपति राज्यपाल से छात्रों को बगैर परीक्षा के अगली कक्षा में प्रमोट करने का अनुरोध कर चुके हैं। तो दोस्तों, ये रही पूरी खबर। और भी है वो हाई स्कूल के लिए, हाई स्कूल की परीक्षा को लेकर भी संशय। दोस्तों, आप जान रहे हैं कि सीबीएसई बोर्ड ने हाई स्कूल की परीक्षा को प्रमोट कर दिया है। और भी खबर है, स्नातक व स्नातकोत्तर में बगैर परीक्षा के छात्रों को अगली कक्षा में प्रोन्नत करने के लिए समिति गठित होने के बाद अब यूपी बोर्ड की दसवीं की परीक्षार्थियों को भी प्रमोट करने की संभावना बनने लगी है। सीबीएसई के तर्ज पर यूपी बोर्ड भी हाई स्कूल के परीक्षार्थियों को इंटरनल असेसमेंट के आधार पर प्रोन्नत करने कर सकता है। फिलहाल अब तक कोई आदेश नहीं जारी हुआ है। इस माह के अंत तक, यानी मई माह चल रहा है, मई माह के अंत तक निर्णय होने की उम्मीद है। तो दोस्तों, ये रही पूरी खबर। हालांकि इस पूरी खबर में सबसे दुखद बात यह है कि इसमें कहा गया है कि अंतिम वर्ष के छात्रों को छोड़कर बाकी सबको प्रमोट किया जाएगा। तो दोस्तों, जितने भी अंतिम वर्ष के छात्र हैं सभी लोग रण में उतरें, युद्ध में उतरें। हालांकि क्या उन लोगों को संक्रमण नहीं हो सकता है? होगा, बिल्कुल होगा संक्रमण। इसलिए दोस्तों, घर बैठे काम नहीं चलने वाला है। अगर प्रीवियस ईयर को या प्रीवियस ईयर सेकेंड ईयर को जो है प्रमोट किया जा रहा है तो फाइनल ईयर को भी प्रमोट करना चाहिए। ये हमारा रूल होना चाहिए, ठीक ना। तो दोस्तों, और भी खबर जानने के लिए आप हमारे चैनल के साथ बने रहिए। बहुत बहुत स्वागत है। Thanks, धन्यवाद।